ओके सिवानी फॉश्वल जाना चाहेंगे जिस तरीके से आप घर से बेगर होई हम आप से जाना चाहेंगे आप अपने विच्छन सिर्फ कुछ से या पर कुछ और ज्यादा एक्स्टरेशन जिस तरह से लोग गेम आपका देख रहते हैं इनों सिवानी को फिनाले तक देख होता तो मैं बाहर नहीं आती क्योंकि मुझे जनता मुझे बहुत पसंद कर रही थी और बहुत ज़्यदा प्यार भी कर रही थी लेकिन गेम कुछ और था घर की वोटिंग थी तो मुझे निकलना पड़ा फिनाले बस थोड़ी दूर फिनाले था और वहां से आई हूं तो दुख तो हुआ था फिनाले नहीं देख पाई ट्रॉफी जीतने का सपना था क्योंकि सब सहर से थे गाउं से हम थे तो वो लड़किया मुझे गाउं से देखती हैं कि सिवानी गई है बिग बोस मैं जो बिग बोस नहीं जानती थी जो मेरे बदूलत बिग बोस देखना सिक्कूए थनने मेरे लिए कुछ बहुं मे怎么 Tell L लोग थोठीक हुआ वयाली नहीं जीत पर इसे अर्हस आपको लॉघ कि लिए तो परकूइल वह हुआ फूरी जानते ते जी और कहीश़चर को लगा हुआ बिग बोस जहां अर्मान फैमली को इतने जादा एडवांटेजस मिले उन्हें आपको अगर वो मिलता तो कहीं न कहीं अभी तक आप टिकी रहती है कि उन्होंने हाथ छोड़ दिये पुश्ट कर दिया इवें उनकी पत्नी कृतिका ने भी आपको पुश्ट किया था गाओं की लड़की बिग बॉस में जाती है तो मेरे लिए तो बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म था सबसे पहले में बिग बॉस का धन्यवाद करती हूं कि जो मुझे वहां बुलाया एक मौका दिया मुझे सारी दुनिया देख रही आप सब लोग इतने कैमरे लेके खड़ लिए इसमें बिग बास का क्यों नहीं है कि बिग बॉस कर रहे हैं जो बहुत अंदर लोग हैं उनकी वजह से यह होता है कि अब तुम वह संचालक मैं संचालक बनी थी वह कैप्टन बन गए कैप्टन बनने के बाद उनके उपर पावर चली जाती है कि यह को किसको नॉमिनेट कर रहे हैं क्या कर रहे हैं तो वो घर के अंदर लोगों पर ही है अब वो कैसा डिसीजन ले रहे हैं यह मैटर करता है बात को लेकर मेरी जो आवास थी बिल्कुल हम जैसे अभी बोल रहे हैं ऐसे ही सेम घर पे बोल रहे थे तो मुझे मेरी आवाज को लेकर बोलते थे इसकी आवाज कानों में चुपती है यह बत्मीज है यह गाहों से आगई पढ़ी लिखी नहीं है माना में पढ़ी लिखी इतनी ज़्यादा मतलब पढ़ी बोलोग सब सहर से हैं और इंग्लिस मीडियम के सब पढ़े लिखे हैं हम सरकारी स्कूल में पढ़ें अपनी मेहनत करके प्राइवेट में भी पढ़े जितनी हिंदी मीडियम से पढ़ाई कर पाई मैंने वह किया है अगर मैं भी उनके जैसे इंग्लिस मीडियम से बच्पन से पढ़ी होती तो उनसे आगे हम भी होते उनके डटके सामना कर पाते तब भी हमने डटके सामना किया है जनता जानती है मेरी जो मेरी टीम थी जो भी मेरी टीम थी सना मकबूल विसाल भाई कटारिया भाई हम लोग बैठते थे तो मेरी टीम बहुत अच्छी थी मैं मुझे प्राउड है कि हम अच्छे लोगों के साथ बैठते उड़ते थे लेकिन आपने फिर उनकी सारी हकीकते बोल दी कि आपकी बार में बारे मुझे आपने दोस्ती भी नहीं निवाई गई नहीं आपके दोस्ती मै अर्मान भाई बोलते हैं कि इधारा मैं तुझे बताता हूं तो हम वहाँ पर बैठे हुए थे तो और मान भाई मुझे यह बोले कि सिवानी अगर तुने बुराई नहीं की तो तुरंद की तुरंद घर से बाहर हो जाएगी तुझे अमने का पुराई कैसे कर नहीं हमें त इस साथ यहीं बात होगी जो उन्होंने बोला टास्क की बात करें कि हां मुझे थोड़ा नहीं समझ में आता था फिर एक हम सब तीनों वोग कैसे रो रहे थे कैसे हम लोग एक दूसरे की पुराई भी कर Immediately अब कि ऩर लिए नेटर वह आपके साथ ही घर मैं कि आपके साथ यह जोड़ाई कि ऊब साथ निकाल दी यह निकल गए तो उनकी इम बुराई क्या ही करें वो मेरा गुरुब था मैं बुराई ने चाहिए था आप नहीं तो कौन ने जगां पर कृत का मलिक निकलनी चाहिए थी क्योंकि वो क्या कर रहे हैं हम तो उन से बहुत अच्छा कर रहे थे इंटर्टेंवन्ट कर रहते हसा रहते सब को आपको नहीं लगता कि विलुकुल क्यूंकि उनको इसलिए नहीं बोला जाता था आप लोग सभी जानते हैं कि अर्मान भाया माइंड वास करने में बहुत उस्ताज हैं तुरंत बातों में फसा देंगे तुम्हें कि तुम ऐसी वो तुम्हारे फेवर में बोल देंगे तो तुम फिगल जाओगी कि यार ये सही बोल रहे हैं तो ऐसा ही मेरे साथ कुछ हुआ अब जब उनकी पतनी कुछ स्थिसमे बोलती थी ना तु तुरंत तो यह समझके दबार दिया जाता था कि अठटाश्य को तो ऐसी बोल उता्य यह समझ के आपके लिए नया ताव तो कहीं अगे आपके निकलने बात पी पीचिंग स्टार्ट रहती थी आपके और सना मगबूल की दोस्ति को लेकर काफी जादा सेपरेट करने की कोशिच कोशिच की गई थी तो अभी भी अभी रन्मीर भी अभी भी वीचिंग करते हैं सना मगबूल के साथ जब इतने 50 साल के अदमी है वो उनके सास बैठते उनकी दोनों की आपस में बहुत बन्ती जिल्ती है तो कहीं ना की उन्हीं के चाल पे वो भी चलेंगे तो बस यहीं कहना चाहेंगे अब जो भी कर रहे हैं जैसे भी कर रहें हैं यार्मान प्लेवी क्या ही औरarta उ आदमें टॉप स्री में ने जी भाई भी आनी चाहिए लिए किसे लिए लिए लेके बाद आप आप भी नाराश हुए थे तो आपको उन्ती हो तभी आगे किसे कनेक्शन दखने वाज है दीपक भया से मेरी बात हुई निकलने के बाद तुरंत हम लोगों ने बात की वो को समझाने की कोसिस कर रहे थे कि वो जिस इलाके से आती है उसकी टोन ऐसी है तुम उसको आवाज को लेके मुद्दा मत बना वो हमेशा बोलते थे वो मेरे सपोर्ट में थे बहुत ज्यादा विनर किसे देखनी है आप से वाई कर दो बिनर मैं कटारिया भाई को देखती और जो बस मुझे यही फील होता है कि मेरे पढ़ाई को लेके उन्होंने ऐसे बाते की मुझे बत्मीज बोला सब कुछ तो बस यही कहना चाहते हूं मैं विक बॉस के घर से बाहर आ गई हूँ जो भी मुझे विक बॉस से पैसा मिलेगा मैं उन गरीब लड़कियों के इतना भी मुझे बहुत से पैसा मिलेगा उन गरीब लड़कियों पर लगाऊंगी जो पड़ नहीं पा रही है अगे से उनको लगता था ना कि सिवानी है ना समझ है इसको क्या इसको ही टार्गेट बनाते हैं सब से बनाके चलते हैं तो घर से नहीं बेघर होंगे तो अग बहार हो जाते इसलिए वो भाई सूमडी में खेल रहेते झाल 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 झाल